सभी यूट्यूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है सच की जीत चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको गाय के घी के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। गाय का घी हमारे लिए अमृत है। गाय का घी किन किन रोगों में प्रयोग किया जाता है और गाय के घी से हमें क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं, इसके लिए आपको आज एक बहुत ही विशेष जानकारी देंगे। आयुर्वेद के अनुसार अनिद्रा का रोगी शाम को दोनों नथुनों में गाय के घी की दो दो बूंद डालें और रात को नाभि और पैर के तलुओं में गाय का घी लगाकर सो जाएं तो उसे बहुत ही अच्छी नींद आएगी। गाय का घी मनुष्य शरीर में पहुंचे रेडियोधर्मी विकिरण का दुष्प्रभाव नष्ट करने की ज़बरदस्त क्षमता रखता है। अग्नि में गाय का घी की आहुति देने से उसका धुआं जहां तक फैलता है वहां तक का सारा वातावरण प्रदूषण और आणविक विकिरणों से मुक्त हो जाता है। सबसे आश्चर्यजनक बात तो यह है कि एक चम्मच गाय के घी को अग्नि में डालने से एक टन प्राणवायु यानी ऑक्सीजन बनती है, जो अन्य किसी भी उपाय से संभव नहीं है। देसी गाय के घी को रसायन कहा गया है, जो जवानी को कायम रखते हुए बुढ़ापे को दूर रखता है। काली गाय का घी खाने से बूढ़ा व्यक्ति भी जवान जैसा हो जाता है। गाय के घी में सुवर्ण क्षार पाए जाते हैं, जिसमें अद्भुत औषधीय गुण होते हैं। गाय के घी के अलावा अन्य घी में ये चीज़ें नहीं मिलती है। गाय के घी से बेहतर कोई दूसरी चीज़ नहीं है दुनिया में। गाय के घी में vaccine acid, butyric acid, beta carotene जैसे माइक्रोन्यूट्री मौजूद होते हैं, जिसके सेवन करने से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से बचा जा सकता है। गाय के घी से उत्पन्न शरीर के माइक्रोन्यूट्री में कैंसर युक्त तत्वों से लड़ने की क्षमता होती है। यदि आप गाय के 10 ग्राम घी से हवन यज्ञ करते हैं तो इसके परिणाम स्वरूप वातावरण में लगभग एक टन ताज़ा ऑक्सीजन का उत्पादन कर सकते हैं।
यही कारण है कि मंदिरों में गाय के घी का दीपक जलाने की तथा धार्मिक समारोह में यज्ञ करने की प्रथा प्रचलित है। इससे वातावरण में फैले परमाणु विकिरणों को हटाने की अद्भुत क्षमता होती है। गाय के घी के अन्य महत्वपूर्ण उपयोग आपको बताते हैं। मासिक स्राव में किसी भी तरह की गड़बड़ी में 250 ग्राम गर्म पानी में घी पिघला हो तो तीन चम्मच, जमा हुआ हो तो एक चम्मच डालकर पीने से लाभ होता है। यह पानी मासिक स्राव वाले दिनों के दौरान ही पीना है। दूसरा प्रयोग है, गाय का घी नाक में डालने से एलर्जी ख़त्म हो जाती है। ये दुनिया की सारी दवाइयों से तेज़ असर दिखाता है। गाय का घी नाक में डालने से कान का पर्दा बिना ऑपरेशन के ठीक हो जाता है। नाक में घी डालने से नाक की खुश्की दूर होती है और दिमाग तरोताज़ा हो जाता है। गाय का घी नाक में डालने से मानसिक शांति मिलती है, याददाश्त तेज होती है। गर्भवती माँ को गौ माँ का घी अवश्य खाना चाहिए। इससे गर्भ में पल रहा शिशु बलवान, पुष्ट और बुद्धिमान होता है। दो बूंद देसी गाय का घी नाक में सुबह शाम डालने से माइग्रेन दर्द ठीक हो जाता है। जिस व्यक्ति को बहुत हार्ट ब्लॉकेज की तकलीफ है और चिकनाई खाने की मना किया गया है तो गाय का घी खाएं, हार्ट ब्लॉकेज दूर होते हैं। देसी घी के प्रयोग से नाक से पानी बहना, नाक की हड्डी बढ़ना तथा खराटे दो बूंद डालने से ठीक हो जाते हैं। सर्दी जुकाम होने पर गाय का घी थोड़ा गर्म कर दो दो बूंद दोनों नाक में डालकर सोएं, आपको आराम मिलेगा। अच्छी नींद के लिए, माइग्रेन और खराटों से निजात पाने के लिए भी यह प्रयोग बहुत अच्छा होता है। गाय का घी नाक में डालने से पागलपन दूर होता है। गाय का घी नाक में डालने से एलर्जी ख़त्म हो जाती है। गाय का घी नाक में डालने से लकवा रोग में भी उपचार होता है। 20-25 ग्राम घी व मिश्री खिलाने से शराब, भांग व गांजे का नशा कम हो जाता है। गाय का घी नाक में डालने से कान का पर्दा बिना ऑपरेशन के ठीक हो जाता है। नाक में घी डालने से नाक की खुश्की दूर होती है और दिमाग तरोताज़ा हो जाता है। गाय का घी नाक में डालने से कोमा से बाहर निकलकर चेतना वापस लौट आती है।
गाय का घी नाक में डालने से बाल झड़ना समाप्त होकर नए बाल भी आने लगते हैं। गाय के घी को नाक में डालने से मानसिक शांति मिलती है, याददाश्त तेज होती है। हाथ पांव में जलन होने पर गाय के घी को तलुओं में मालिश करें, जलन ठीक हो जाएगी। हिचकी के न रुकने पर खाली गाय का आधा चम्मच घी खाएं, हिचकी स्वयं रुक जाएगी। गाय के घी का नियमित सेवन करने से एसिडिटी व कब्ज की शिकायत कम हो जाती है। गाय के घी से बल और वीर्य बढ़ता है और शारीरिक व मानसिक ताकत में भी इजाफा होता है। गाय के पुराने घी से बच्चों को छाती और पीठ पर मालिश करने से कफ की शिकायत दूर हो जाती है। अगर अधिक कमजोरी लगे तो एक गिलास दूध में एक चम्मच गाय का घी और मिश्री डालकर पी लें। हथेली और पाँव के तलुओं में जलन होने पर गाय के घी की मालिश करने से जलन में आराम आएगा। गाय का घी न सिर्फ कैंसर को पैदा होने से रोकता है, बल्कि इस बीमारी के फैलने को भी आश्चर्यजनक ढंग से रोकता है। बस घी गाय का शुद्ध होना चाहिए। जिस व्यक्ति को हार्ट अटैक की तकलीफ है और चिकनाई के लिए मना किया गया हो, वह भी गाय का देसी घी खाएं तो हार्ट उसका मजबूत हो जाएगा। देसी गाय के घी में कैंसर से लड़ने की भी अचूक क्षमता होती है। इसके सेवन से स्तन तथा आंत के खतरनाक कैंसर से बचा जा सकता है। संभोग के बाद कमजोरी आने पर एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच देसी गाय का घी मिलाकर पी लें, इससे थकान बिल्कुल कम हो जाएगी। फफोलों पर गाय का देसी घी लगाने से आराम मिलता है। गाय के घी की छाती पर मालिश करने से बच्चों के बलगम को बाहर निकालने में मदद मिलती है। सांप के काटने पर 100 से 150 ग्राम घी पिलाएं और ऊपर से जितना गुनगुना पानी पिला सके पिलाएं, जिससे उल्टी और दस्त तो लगेंगे ही, लेकिन सांप का जहर कम हो जाएगा। दो बूंद देसी गाय का घी नाक में सुबह शाम डालने से माइग्रेन ठीक होता है। सिर दर्द होने पर शरीर में गर्मी लगती हो तो गाय के घी की पैरों के तलुओं पर मालिश करें, सर दर्द ठीक हो जाएगा। यह स्मरण रहे कि गाय के घी के सेवन से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है, वजन भी नहीं बढ़ता है, बल्कि वजन को संतुलित करता है। यानी कि कमज़ोर व्यक्ति का वजन बढ़ता है, मोटे व्यक्ति का मोटापा वजन कम होता है। एक चम्मच गाय का शुद्ध घी में एक चम्मच बूरा और एक चौथाई चम्मच पिसी काली मिर्च, इन तीनों को मिलाकर सुबह खाली पेट और रात को सोते समय चाट कर ऊपर से गर्म मीठा गाय का दूध पीने से आंखों की ज्योति बढ़ती है।
गाय के घी को ठंडे जल में फेंट लें और फिर घी को पानी से अलग कर लें। यह प्रक्रिया लगभग सौ बार करें और उसमें थोड़ा सा कपूर डालकर मिला दें। इस विधि द्वारा प्राप्त घी एक असरकारक औषधि में परिवर्तित हो जाता है, जिसे त्वचा संबंधी हर चर्म रोगों में चमत्कारिक मरहम की तरह से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सोराइसिस के लिए भी रामबाण है। गाय का घी भी एक अच्छा एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है। उच्च कोलेस्ट्रॉल के रोगियों को गाय का घी ही खाना चाहिए। यह एक बहुत अच्छा टॉनिक है। अगर आप गाय के घी की कुछ बूंदें दिन में तीन बार नाक में प्रयोग करेंगे तो यह त्रिदोष, वात, पित्त, कफ को संतुलित करता है। घी छिलका सहित पिसा हुआ काला चना और पिसी हुई शक्कर तीनों को समान मात्रा में मिलाकर लड्डू बांध लें। सुबह खाली पेट एक लड्डू खूब चबा चबा कर खाते हुए एक गिलास मीठा गुनगुना दूध घूंट घूंट करके पीने से स्त्रियों के प्रदर रोग में आराम होता है। पुरुषों का शरीर मोटा ताज़ा और सुडौल और बलवान ताकतवर बनता है। यह आपको आज गाय के घी के बारे में आपको जानकारी दी है। गाय के घी के बारे में जितना बताया जाए वो बहुत ही कम है। इसके लिए हमारे पास कोई शब्द नहीं है। गाय का घी हमारे लिए अमृत है, तो इसका आप प्रयोग करें। घी आपका शुद्ध होना चाहिए। आज आपको घी के बारे में और घी से के द्वारा कई रोगों का उपाय करने का भी आपको बताया है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। अपना कीमती समय देकर मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।